हेलो स्टुडेंट्स वैलकम टू इंटेलिजेंस कर्यर इंस्टिटूट माइसल दिवेश रवास्तो और आज एक बार फिर हम लोग आए हैं कोश्चन आफ दे को लेके तो देखे कोश्चन आफ दे आज का क्या है इन प्लैटी हलमन्थीज डाइजेस्टिव सिस्टम इस इनकम्प्लीट ये बात हमको पता है कि प्लैटी हलमन्थीज में जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो कैसा होता है इनकम्प्लीट होता है इनकम्प्लीट और कम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम क्या होता है यानि entry of food की और दूसरी जगा से बात करते हैं ejection की यानि elimination of undigested waste food लेकिन ये किसकी बात है ये बात है किसकी complete digestive system की but यहाँ पर portion पूछा गया है incomplete digestive system incomplete digestive system में होता क्या है पहले ये समझ ले incomplete digestive system में ये ingestion और ingestion इन दोनों के लिए आपके पास separate opening नहीं होती है मतलब single pore से ही ingestion of food और इसी से ही ingestion ingestion and ingestion ये दोनों के से होता है single opening से होता है ये difference है incomplete और complete digestive system में आपसे पूछा गया है कि platyhelminthes phylum platyhelminthes में incomplete होता है क्योंकि आपको बताना है कि यहाँ पर क्यों ऐसा होता है it has suckers and hook in its parasitic form इसकी जो parasitic form होती है उसमें suckers and hooks present होते है actually ये वो structures होते हैं जिनकी help से जो हमारा parasite होता है वो elementary canal में रहता है और वहीं से digested food को absorb कर लेता है ठीक तो ये incomplete digestive system इसी लिए होता है क्योंकि इसको absorbed या कह सकते हैं कि digested food जो है वो मिल जाता है जिसको यह सच यह absorb कर लेता है दूसरा option देखे इट absorbed food from general body surface यहाँ पर एक term होगा from general body surface ठीक तो ये बाद भी सही है कि जो platyhelminthies होते हैं ये normal body surface से ही digested food को absorb कर सकते हैं ठीक किसके बारे में है ये लेकिन parasitic form के बारे में उसके बाद फिर देखे इट has single opening in elementary canal for ingestion and ingestion of food called mouth and anus respectively एक opening होती है जो कि mouth और anus दोनों का काम करती है यानि ingestion or ingestion एक ही opening से होता है ठीक तो यहाँ पर ये सारे के सारे statement जो है वो platyhelminthies के incomplete digestive system को support कर रहे हैं और इस वज़े से जो इसका option जाएगा and that is answer option D ठीक है तो option number D होगा यहाँ पर क्योंकि ये सारे के सारे incomplete digestive system को support कर रहें तो ये था आज का question अगले question में फिर मिलेंगे तब तक के लिए पढ़ते रहें Thank you so much